अभी में आप लोगों को एक फ्राम दिखाने वाला हूं जिस फ्राम में मतलब बिल्कुल ही मसरूम नहीं निकलने वाला था जिस फ्रामर को लगा था मतलब जो मेरा बेग में मसरूम आएगा नहीं उस बेग में भी अभी मसरूम निकलने वाले देखिए पुरा काला हुए ब बतुर में तिखेए कम बड़ा मस्मूम है कि कि इतना सुनुदर सा मस्मूम निकल इसमें इस में भी ये सब मस्मूम निकल गया था पनोम तोल दिया और क्यों इसके बाद वी कि पीन हेट मतलब निकल रहा है और उपर से दिखिए इसका बेग तूरा काला हो गया लेकिन साइट में इसका कितना बढ़िया सा मतलब पीन हेट निकल रहा है यह दिखिए इसका सटा सटा बेग में ही मसरूम है और और भी में एक बेग दिखने वाला हुए दिखिए निशे से एक दम काला हो गवाया ब었लितीं नहीं है और इस बेख में भी मतलों है पुटा का पूटा मासरूम निकल चुका है कितना बढिया से दिखेंञे का सब लिग में इसा है एक पुढ़ा जो हम लोग अभी ठाहिए यह पूरा भार में लब सेफेण हन्ट बेट अभी है और है इसमें देखिए इसमें भी मश्रूर्म आप्षा से आया होगा है इसा नहीं है कि माश्रूमा बेख में मस्रूम आया हुआ है और इसमें नहीं सुन्दर शार है लेकिन इसमें निखिए पानी थे ख़गा अपर में पुरा पानी सुप गया आज इसमें दीखिये इए मतलब सामने से दिखा रहा है यह भेग प्रकला बाकी में आजие डीद किल गन्दा जो गया देखिये इस इसी बेग में कितना बोड़ी मतलब हमाँ कुछ convention यह दिखिए कितना सुन्दर सा मृस्रूम आया हुआ है एक बेग में कितना पीन है ऐसे मंदलब जो काला होने का बाद लोग बोलते हैं कि वैट में मास्रूम आएगा नहीं हो बेग फेक देड़ा हूं मैं एकि बार गोलता हूं मैंनला रख कभी भी वह बेक को नहीं फेगना है तो यह अध्र से मदल्य ग्या है तो इसका पानी को निकाल देना है और उसको ऐसे ही राख देना है तो जो पानी चुख जाएगा ओड़ोस्तुक द्वाली मासुम निकल देगा तो यह दिखी बेग म और व देखिये जैसा वे दूधार है क्isक्त इस तरह में भी दिखां निकल जुका जिए देखिए यह देखिए यह बढ़ा है इस बेक में देखिए यह कितना काला हो गैए कितना गंदा हो गेरी तो चीज़ा इस साइट में दिखिए किसा कितना सुदर्स हैं अस्फ निकल सब्धेश्ञ जिये वी है ज्यृ धेखिस और सबस்क्राइव iki हैं चिबस में निन ऑफ सब्सक्राइब यृ गेखिए और इसका साइड में दाचे किना मुथ ऑचे बीन critter की यह अच्रीविर टि यह देखिए जिसमें भी देखूं मालब बेग काला हो गया लेकिन मसरूम आया हुआ है और इसलिए कभी भी मालब बेग को नहीं फेकना है अच्छी से इसको रखना है और मसरूम ध्रेदीर ही निकलते रहेगा इसमें भी देखिए यह उपर से ख्ञंप उस्प गया और सब्सक्राइब निगले लेकिन चेपर बढ़ए इस बेख में यह दिखिये अर इस बेक को दिखा रहा है कि वैब भी बड़ा घंदा हो गया है हुए में भी मास्म आयह हुए कि ऑंभी में यह पूर्प फार्म को दिखा रहे यह दिखे पुरा 700 का बैठ है इस फार्मरें और इसमें एक कारण हो सकता है मतब यह बेढकाला होने का ने कारण वाल विशिखिहा पूरा साइट में जो तीना से बैला हुआ है तो इसका रूम में हुविनिती ज्यादा हो गया तो इसी लिए बेक काला हुए था लेकिन अभी धिरे धिरे इसका मास्रूम निकल चुका है को bakın यह तेखें उन्हे में और यह नहीं ह clicked कैनलने को लैकिन इसका आद काई एक ऑना वही बाँ में ख़्ञे ज्यथा और जो बैग में लागाने का तायम में जो जो कि महीन का श्रूम से एकला हो तो आप लोग भी यह नहीं के स्टाइब को सफ होंगे क्यूंकि कोई-कोई लोग जो मतलब काला हो गया बोलके बेक को फेक देता है तो इसलिए मैं सब को ही बोलता हूं कि बेक को कभी नहीं फेकना है और बेक में क्या है धीरे-धी जो पानी शुकने का बाद मश्रूम निकल लेगा है ओके थेंक्यू झाल झाल